सेमेस्टर थ्री में आपका पेपर जो है sec3 इसका सीरीज़ चल रहा है और हमने बहुत सारे वीडियोस आपको आपके लिए हमने अपने चैनल में अपलोड किए हैं। आप लोग को एग्ज़ाम का वेट नहीं करना, बल्कि सारे सिलेबस को आप स्टेप बाय स्टेप कंप्लीट कीजिए ताकि एग्ज़ाम आए तो आपको प्रॉब्लम नहीं हो। बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, इग्नोर कर रहे हैं और एग्ज़ाम के टाइम पढ़ना शुरू करते हैं तो फिर वो चीज़ समझ में नहीं आती है। इसलिए अभी से पढ़ना शुरू कीजिएगा तो आपका एग्ज़ाम की भी तैयारी होगी और साथ में आप अगर कोई कंपटीशन एग्ज़ाम के लिए तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी आपके ये आपके लिए ये वीडियो काफ़ी वैल्यूएबल होगा, ठीक है। तो अभी हमारा सीरीज़ चल रहा था जो मैं बता रहा था, सेमेस्टर थ्री का जो पेपर आपका sec3 है, इसमें हम आपको बता रहे थे मेमोरी क्या होता है, ठीक है ना। लास्ट का वीडियो अगर आप जाकर देखिएगा तो मेमोरी के हमने डेफिनेशन बताए थे और मेमोरी के हमने टाइप्स बताए थे। तो टाइप्स में आज का वीडियो में जो बाकी हमारा वो सेकेंडरी मेमोरी है, ठीक है ना। आज का ये टॉपिक जो चल रहा था ये आज का लास्ट है, ये मेमोरी से रिलेटेड ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद एमसीक्यूज़ लेके आएंगे, कैसे आपको बनाना है, कैसे समझना है, ठीक है। तो आपको ये पता है कि कंप्यूटर में मेमोरी का मतलब होता है physical device that are used to store programs, यानी जो फिजिकल डिवाइसेस होते हैं, चाहे रैम की बात करें, रोम की बात करें या हार्ड डिस्क की बात करेंगे, ये सब क्या होता है, मेमोरी में जो इन्फॉर्मेशन या डेटा को स्टोर किया जाता है, या तो टेम्प्रोरी या फिर परमानेंट, ये दो चीज़ें होती हैं। तो हम लोगों ने टेम्प्रोरी से रिलेटेड रैम के बारे में देखा था कि रैम एक वोलाटाइल मेमोरी होता है जहाँ पे टेम्प्रोरी टाइप के स्टोर होता है और जैसे कंप्यूटर को ऑफ किया जाता है तो सारे डेटा इससे जो है ख़त्म हो जाते हैं, इरेज हो जाते हैं, ठीक है। तो आज आप सीखेंगे सेकेंडरी मेमोरी क्या होता है और इसके क्या-क्या टाइप्स हैं। तो सबसे पहले जो है डेफिनेशन को समझा जाए, डेफिनेशन के बाद फिर आपको हम एग्जाम्पल से इसको सारी चीज़ें दिखाते हैं। तो सेकेंडरी मेमोरी के बारे में क्या है, कंप्यूटर मेमोरी का ही एक टाइप है, लिखा हुआ is a type of computer memory. Computer memory की एक टाइप है that is used to store data and programs that can be accessed और retrieved even after the computer is turn off. यानी ये सेकेंडरी मेमोरी में स्टोर किया जाता है क्या चीज़, data that can be accessed, जिसको हम बाद में, बाद में निकाल भी सकते हैं, एक्सेस भी कर सकते हैं और निकाल भी सकते हैं। जबकि कंप्यूटर अगर ऑफ भी रहे तो हम कंप्यूटर को ऑन करके भी डेटा को निकाला जा सकता है। यानी ऐसा नहीं रैम की तरह कि इसमें जैसे कंप्यूटर ऑफ हो जाए तो डेटा जो इरेज हो जाए, नहीं, ऐसा नहीं है। यहाँ पे जो है परमानेंटली स्टोर हो जाता है। It allows user to store data and information that can be retrieved, transmitted and used by application that is apps and services quickly and easily. यानी इसी में डेटा जो है आपका स्टोर होता है और उसी डेटा का हम जब चाहे उसको ट्रांसमिट कर सकते हैं, रिट्रीव कर सकते हैं, यानी निकाल सकते हैं और उसको एक्सेस कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें जो डेटा स्टोर होती है सेकेंडरी मेमोरी में, वहाँ से इसका यूज़ किया जाता है, ठीक है। Secondary storage is another name for secondary memory, यानी सेकेंडरी मेमोरी का दूसरा नाम सेकेंडरी स्टोरेज भी है। ये आपका डेफिनेशन आपको जो हमने बताया इंग्लिश में बताया। अब इसकी थोड़ा हिंदी वर्जन भी देख लेते हैं, हिंदी में क्या डेफिनेशन, वही चीज़ें हैं, लेकिन जो हिंदी बैकग्राउंड से उनको समझना चाहिए। सेकेंडरी मेमोरी को हम ऑक्सिलरी वर्ब डिवाइस भी कहते हैं, यानी कि एक सहायक स्टोरेज भी कहते हैं, क्योंकि कंप्यूटर में जो चीज़ें रैम रोम पहले से फिक्स्ड होती है, तो अगर हम डेटा को अलग से कहीं स्टोर करना चाहते हैं, यानी कि एक सहायक के रूप में काम करता है, हेल्पर के रूप में काम करता है। यह डिवाइस नॉन वोलेटाइल होता है। नॉन वोलेटाइल का मतलब ऑफ भी कंप्यूटर को कर दिया जाए, कंप्यूटर को बंद भी कर दिया जाए, तो भी डेटा को कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है, ठीक है। सेकेंडरी मेमोरी बड़ी मात्रा में डेटा अस्थायी रूप से संग्रहित करती है, यानी कि बड़ी मात्रा में ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा अस्थायी रूप से, that is permanent, क्या करती है, स्टोर करती है, ठीक है ना। इस चीज़ को आप देखिएगा, स्टोर करती है। तो अगर हमारे पास बहुत ज़्यादा डेटा है, ह्यूज अमाउंट, और डेफिनेटली डेटा का मतलब होता है बहुत सारी चीज़ें, जैसे सपोज़ हमें अगर एक हज़ार एम्प्लॉय का सारे का डिटेल्स को पूरे को जो है, या एक लाख एम्प्लॉय का डिटेल्स को स्टोर करना है, तो उसके लिए हम जो है सेकेंडरी मेमोरी का ही यूज़ करेंगे, जहाँ पे इसके डेटा को स्टोर किया जाएगा, ठीक है। इसलिए आपने देखा होगा कंप्यूटर में हार्ड डिस्क लगे होते हैं, चाहे वो सी के नाम से, चाहे वो डी के नाम से, या एफ ई के नाम से हार्ड डिस्क जो है स्टोर किए जाते हैं, हार्ड लगाए जाते हैं और वहाँ पे डेटा को स्टोर किया जाता है, ठीक है। हालांकि आज का ज़माना क्लाउड कंप्यूटिंग का है, तो हार्ड डिस्क भी जो बहुत बड़े मात्रा में स्टोर नहीं लगाया जाता, चूँकि क्लाउड कंप्यूटिंग में है। तो खैर आपका ये टॉपिक नहीं है, जब कभी मौका मिलेगा तो आपको हम बताएंगे क्लाउड कंप्यूटिंग के थ्रू हार्ड डिस्क जो है लोग अब कम लगाने लगे हैं, आ, मतलब कम मात्रा में, इसकी जो स्पेस है कम के हिसाब से, जहाँ बाकी सब चीज़ें जो है वो स्टोर कर दी जाती है क्लाउड कंप्यूटिंग में। अब आप में से बहुत सारे लोग नहीं जानते होंगे, तो कभी मौका मिलेगा तो बताएंगे क्लाउड कंप्यूटिंग क्या होता है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं यहाँ पे आ, इस मेमोरी में जो स्टोर डेटा जो है हमेशा के लिए सुरक्षित होता है, जिसे यूज़र और कंप्यूटर कभी भी एक्सेस कर सकते हैं, यानी हम भी डेटा को निकाल सकते हैं। सपोज़ आपके पास बहुत सारे ऐसे फ़ोटोज़ है या वीडियोज़ है, आपने अपने सी ड्राइव में या अपने डी ड्राइव में रख दिया है, तो जब चाहे दस साल के बाद भी चाहे उसको आप डेटा को निकाल सकते हैं, अगर ड्राइव जो है आपका क्रैश नहीं किया हो तो। सेकेंडरी मेमोरी को अलग से जोड़ा जाता है। प्राइमरी मेमोरी की अपेक्षा इसकी गति कम होती है, लेकिन इसकी स्टोरेज क्षमता प्राइमरी मेमोरी से अधिक होती है। जहां प्राइमरी मेमोरी की बात आ रही है तो आपका दिमाग में जाना चाहिए रैम एंड रोम, और जहां सेकेंडरी मेमोरी की बात आती है वहां आप समझ जाएं H D D, hard disk, pen drive, flash drive, ये सारी चीज़ें जो है वो सेकेंडरी मेमोरी में होती हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, सेकेंडरी मेमोरी सीपीयू का भाग नहीं होता। ऑफ कोर्स सीपीयू जो होता है उसमें है, इसको सेकेंडरी मेमोरी यानी हार्ड डिस्क को अलग से लगाया जाता है, तो ये इसका पार्ट नहीं है। तो इसका यहाँ पे क्या है, इसकी इसका डेटा पहले मेन मेमोरी में जाता है, उसके बाद ही सीपीयू इसे इस्तेमाल कर सकती है। चलिए ये इतना सारा डेफिनेशन आपको मालूम हो गया। अब इसके अंदर से अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि रैम किस टाइप का मेमोरी है, तो आप बताएंगे जो है प्राइमरी मेमोरी। अगर पूछा जाए हार्ड डिस्क किस टाइप का मेमोरी तो आप बताएंगे सेकेंडरी मेमोरी। जब क्वेश्चन आपके लिए लेके आएंगे तो आपका जो है और भी कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। ओके, अब ये देखिए, ये टॉपिक है uses, use of secondary memory. Secondary memory का क्या इस्तेमाल होता है, तो mainly secondary memory generally use किया जाता है अलग अलग पर्पज़ से। जैसे पहला पर्पज़ है सेकेंडरी मेमोरी में हम लोग डेटा को जो है परमानेंट स्टोर कर सकते हैं, परमानेंट स्टोर किया जाता है। दूसरा क्या है, डेटा बहुत ज़्यादा है, ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा बहुत ज़्यादा है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, लार्ज स्टोरेज कहते हैं, यानी इसको बड़े बड़े डेटा को इसमें हम स्टोर कर सकते हैं। तीसरा जो है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, दो हो गया। तीसरा जो है पोर्टेबल। पोर्टेबल का मतलब होता है एक जगह से दूसरे जगह ले जाना, एक जगह से दूसरे जगह ले जाना, ठीक है ना, इसको हम कहते हैं पोर्टेबल कहते हैं, जगह ले जाना। ये डेफिनेशन आप जान लें पोर्टेबल का मतलब क्या होता है। अब जैसे सपोज़ आपके कंप्यूटर में एच डी डी लगा हुआ, हार्ड डिस्क लगा हुआ, ठीक है ना, हार्ड डिस्क में सी ड्राइव में आपके पास बहुत सारे डेटा है, आप चाहते हैं ये डेटा को आप अपने दूसरे कंप्यूटर पे ले जाएं, तो यहाँ से उठा के आप बिल्कुल ले जा सकते हैं। बहुत तरीका है ले जाने का, कॉपी करके ले जा सकते हैं या शेयर कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पॉसिबल है। मतलब ये डेटा हार्ड डिस्क में आप यहाँ से यहाँ इसको स्टोर कर सकते हैं, that is called portable, ठीक है। तो ये पर्पज़ हो गया। आगे देखते हैं क्या टॉपिक आ रहा है, types of secondary memory. Secondary memory का टाइप्स क्या है। सबसे पहले आपने नाम सुना होगा H D D, that is hard disk drive, ठीक है। उसके बाद S S D, solid state disk, जो इससे कहीं ज़्यादा फास्टर होता है, आज लोग जो है इसी को लगा रहे हैं क्योंकि ये बहुत फास्ट काम करता है, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे तीसरा जो है कॉम्पैक्ट डिस्क, जिसको आप सी डी कहते हैं, सी डी कहते हैं। हालांकि इसका भी प्रचलन बहुत कम होने लगा है, जब से ये वाला कंसेप्ट शुरू हो गया ना, तब से हर चीज़ की प्रचलन कम हो गई। बट आपके सिलेबस में तो आपको जानना भी है, और ऐसा नहीं कि पूरा का पूरा यूज़ ख़त्म हो गया, यूज़ होता है। सीडी यानी कि कॉम्पैक्ट डिस्क, इसकी जो इस कैपेसिटी होती है सात सौ एम बी तक डेटा को ले सकता है। अब आप एम बी जी बी तो जान रहे हैं, जो कि हमने आपको एक वीडियो भेजा था जिसमें हमने आपको बताया था डेटा मेजरमेंट, ठीक है ना, डेटा मेजरमेंट, तो वहाँ पे आपने एम बी जी बी पढ़ लिया होगा, नहीं पढ़े हैं अगर तो आप जाके उस वीडियो में जाके फिर से आप देख सकते हैं। इस सीडी का दो पार्ट होता है, C D R, C D R W. C D R मतलब क्या होता है, कॉम्पैक्ट डिस्क रिकॉर्डेबल, जहाँ पे रिकॉर्ड किया जाता है। दूसरा क्या है, सी डी आर डब्ल्यू रीराइटेबल, उसको फिर से रीराइट किया जा सकता है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं डी वी डी। दूसरा भी आपने नाम सुना होगा कि डी वी डी जो है यहाँ पे, एक सेकंड, यहाँ पे आप देखेंगे डी वी डी, ठीक है ना। ये डी वी डी का फुल फॉर्म होता है डिजिटल वर्सटाइल डिस्क। इसकी जो मैक्सिमम स्पीड होती है, मैक्सिमम स्पीड होती है फोर पॉइंट सेवन जी बी। तो ये याद रखिएगा, एग्जाम में पूछेगा डीवीडी की स्पेस क्या होती है या फिर सीडी की जो स्पेस में ये जो कैपेसिटी क्या होती है उसको आप देखेंगे। इसकी जो होती है सीडी की जो स्पेस होती है ये सात सौ एम बी होती है, ठीक है ना, इसको आप देखिएगा। और इसकी फोर पॉइंट सेवन जी बी। अब इसको भी बांटा गया है, डीवीडी जो है ये भी जो है पहला है डीवीडी रोम, तो डीवीडी का फुल फॉर्म याद रख कर दीजिए, digital versatile disc read only memory. दूसरा क्या है DVD R, digital versatile disc recordable, जिसमें रिकॉर्ड किया जाए। तीसरा क्या है डीवीडी आर डब्ल्यू, यानी रिकॉर्ड भी होगा और रीराइटेबल भी होगा और इरेजेबल भी होगा, ठीक है ना, यानी इसमें डाल के हटा भी सकते हैं, उसको दू-, दूसरा डेटा को भी डाल सकते हैं। तीसरा क्या है आप जानते हैं फ्लैश ड्राइव या पेन ड्राइव जो आप यूज़ करते हैं। उसके बाद एसडी कार्ड के बारे में आप जानते हैं, जिसको हम सिक्योर डिजिटल कार्ड भी कहते हैं, जिसको एसडी कार्ड कहते हैं। एसडी का एस मतलब फुल फॉर्म सिक्योर हो गया और डी का मतलब हो गया आपका डिजिटल हो गया, ठीक है, ये दोनों चीज़ें हैं। देखें तो ये आपका जो है सब जो है, अ, सेकेंडरी डिवाइस की एग्जाम्पल्स हैं, ओके। तो हमने आपको वीडियोस में कुछ चीज़ें दिखाई और इसकी कुछ डायग्राम आप देख सकते हैं। यहाँ पर डायग्राम थोड़ा छोटा कर दूँ मैं। ये हार्ड डिस्क है, ये सीडी है, पेन ड्राइव है, ये फ्लॉपी है। फ्लॉपी भी जो है पहले बहुत ज़्यादा यूज़ होता था, लेकिन इसकी जो है कैपेसिटी बहुत कम होती थी। आप में से बहुत सारे लोगों ने यूज़ नहीं किया होगा एसडी कार्ड है। तो ये सारी चीज़ एग्जांपल आप अगर जानते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो एग्जाम के लिए आप इसको पढ़ लें। मैं मेन चीज़ इसकी जो है डेफिनेशन को जान लें, इसकी फुल फॉर्म को जान लें, ताकि एग्ज़ाम आपके लिए अच्छा जाए। तो आज मैं समझता हूँ मेमोरी से रिलेटेड हमने सारी चीज़ें बता दी दो से तीन लेक्चर में। आप इसको कंप्लीट कीजिए, एग्ज़ाम का वेट बिल्कुल भी नहीं कीजिए, एग्ज़ाम की जो है नोटिफिकेशन कभी भी आ सकती है। और मिलते हैं फिर नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you very much.